दोस्तों, मैं ROHIT SHUKLA एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं GAYATRI education classes में। हम CSIR NET JRF mathematical science के लेक्चर सीरीज की तैयारी कर रहे थे, जिसमें हमने सब्जेक्ट कौन सा लिया है, complex analysis. तैयारी है 2023 और 24 की। ठीक, ये हमारा आज का है लेक्चर नंबर 6। इसको शुरू करने से पहले कुछ ज़रूरी बातें आप लोग से कर लूँ कि सब्सक्राइब तो ज़रूर करिए, लाइक ज़रूर करिए, है ना, शेयर ज़रूर करिए अपने फ्रेंड्स के साथ, ताकि मुझे भी मोटिवेशन मिलता रहे। दूसरी बात, यदि आप इसके complex analysis को पूरे कोर्स को परचेस करना चाहते हैं तो आपको play store में जाके GAYATRI education classes पूरा टाइप करना होगा। हमारा जो जो हमारा ऐप है वहाँ से आपको ये पूरा लेक्चर सीरीज़, पूरा कोर्स वहाँ पे आपको मिल जाएगा। उस पूरे कोर्स को आप वहाँ से परचेस करके उसका आनंद ले सकते हैं। ठीक, यहाँ पे सारे लेक्चर्स डलना पॉसिबल नहीं है। ठीक, दूसरी बात यह कि यदि किसी को प्रॉब्लम हो रही है कि वो फाइंड आउट नहीं कर पा रहा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स रहता है यूट्यूब के हर वीडियो के नीचे एक एरो रहता है, है ना, उस एरो पे आप जैसे क्लिक करते हैं तो डिस्क्रिप्शन खुलता है, वहाँ पे भी मैं अपने ऐप की लिंक वहाँ पे आपको दे दूंगा। तो ये ज़रूरी सूचना थी कि यदि आप सारा कोर्स देखना चाहते हैं और भी सब्जेक्ट्स के भी कोर्स वहाँ पे आपको मिल जाएंगे। ठीक, तो बस इतनी बात थी। चलिए आगे शुरू करते हैं। अच्छा, दूसरी बात ये, ये लेक्चर नंबर 6 है। लेक्चर नंबर 5 तक हमने जो भी कॉन्सेप्ट सीखे हैं सारे अप्लाई होंगे धीरे धीरे, तो होप सो आपने वो सारे लेक्चर देखे होंगे। ठीक, लेक्चर नंबर 6 पे हमने एक क्वेश्चन उठाया है, ये CSIR NET JRF में 2013 में पूछा गया क्वेश्चन है। ठीक, Mathematical science वालों के लिए क्या पूछा गया है कि if Z1 and Z2 are distinct complex number, यानी कि Z1 और Z2 दो अलग अलग कॉम्प्लेक्स नंबर हैं, और किस तरह के कॉम्प्लेक्स नंबर है कि दोनों का मॉड्यूलस कितना है, 1 है, और दोनों को ऐड करने पे कितना आता है, 1 आता है। As you know that when two complex number are added the resulted number will also a complex number. तो ये किस तरह का कॉम्प्लेक्स नंबर है, एक ऐसा कॉम्प्लेक्स नंबर है जिसका इमेजिनरी पार्ट क्या है, 0 है। ठीक, 1 एक रियल नंबर आता है, 1 में uh, इसको क्या लिख सकते हैं, 1 प्लस 0 आयोटा लिख सकते हैं। ठीक, then the triangle in the complex plane with Z1 Z2 and minus one are the vertices must be equilateral. तो सुनिएगा, Z1 और Z2 दो कॉम्प्लेक्स नंबर है, कैसे कॉम्प्लेक्स नंबर है, दोनों का मॉड्यूलस होना चाहिए 1। सर दोनों को ऐड करने पे कितना आना चाहिए, 1। और तीसरा कॉम्प्लेक्स नंबर सपोज इसको हम क्या ले लेंगे, Z3 ले लेंगे। क्या ले लेंगे, Z3। तो ये जो Z3 है, Z1 है और Z2 है, ये तीनों मिलके एक ट्राइंगल फॉर्म कर रहे हैं complex plane में। तो हमें बताना है वो ट्राइंगल किस तरह का होने वाला है, क्या वो इक्विलेटरल होगा, क्या वो राइट एंगल्ड होगा, क्या वो आइसोसेलेस होगा, या फिर वो ऑब्ट्यूस एंगल्ड होगा। ठीक, राइट, ये isosceles but not necessarily equilateral. तो हमें ये चार ऑप्शन में से चेक करना है। तो चलिए पहले कॉन्सेप्ट सीखते हैं। देखिए हमारे को क्या लेना है भैया, Z1 लेना है, एक Z2 है और तीसरा Z3 है जो कि हमें दिया हुआ है कितना, माइनस वन। ठीक, अब यदि इस पे बात की जाए तो आपको पता है कि उन्होंने बोला है कि सर Z1 और Z2 को जब ऐड करें तो क्या आना चाहिए, 1 आना चाहिए, और Z1 का मॉड और Z2 का मॉड भी कितना आना चाहिए, 1 आना चाहिए। ऐसे कॉम्प्लेक्स नंबर चलिए थोड़ा सा एज्यूम कर लेते हैं। तो एज्यूम करते हैं, बहुत सारे कॉम्प्लेक्स नंबर हैं, अभी एक नॉर्मल एज्यूम करते हैं।
Z1 मैं ले रहा हूँ one by two plus root three by two iota, और मैं z2 ले रहा हूँ one by two minus root three by two iota. Sir इनको लेने से क्या फ़ायदा होगा, देखिए ज़रा, जिस दिन मैं आपसे बोलूँगा कि z1 और z2 को देखिए ऐड करिए, क्या वन आ रहा है कि नहीं आ रहा है, तो देखेंगे कि sir one by two plus root three by two iota plus one by two minus का root three by two iota, ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे, बचेगा सिर्फ कितना, one by two plus one by two, जो कि मुझे मिलेगा टू बाई टू, और मुझे क्या मिल गया वन। तो मेरे ख्याल से मेरी ये वाली प्रॉपर्टी सेटिस्फाई हो रही है जो हमने दो कॉम्प्लेक्स नंबर एज्यूम किए हैं। सर उनका मॉड्यूलस चेक कर लेते हैं। Z1 का मॉड्यूलस यदि मुझे निकालना है तो कैसे निकलेगा, याद है ना, x का स्क्वायर और y का स्क्वायर, तो ये हो जाएगा वन बाई टू का whole square plus root three by two का होल स्क्वायर। कितना दे देगा मुझे ये, ये मुझे दे देगा वन बाय फोर, और ये दे देगा कितना, थ्री बाय फोर। इनको जब मैं सॉल्व करूंगा तो मुझे मिलेगा four by four which is nothing square root of one and it's one, यानी कि z1 का मॉड कितना है वन। Z2 के मॉड पे यदि बात की जाए तो z2 का मॉड कितना है, वन बाई टू का whole square plus minus root three by two का होल स्क्वायर। आप जानते हैं नेगेटिव नंबर का स्क्वायर करेंगे पॉजिटिव ही होना है उसे, तो अगेन क्या लगता है वन बाय फोर हो जाएगा और ये कितना आ जाएगा थ्री बाय फोर, जो कि मुझे फिर से क्या मिल गया फोर बाय फोर, यानी कि square root of one which is nothing है वन। तो हमने दो जो कॉम्प्लेक्स नंबर एज्यूम किए हैं, ठीक, तीसरा तो हमने z, z three minus one ले लिया जो उन्होंने ही दिया है। तो ये तीन कॉम्प्लेक्स नंबर, एक z1 जिसको हमने क्या लिया one by two plus root three by two iota, z2 जो उसका कॉन्जुगेट है, देखिए इसको कॉन्जुगेट भी बुलाना सिखाया मैंने कि इमेजिनरी पार्ट का साइन चेंज हो जाता है, ठीक, मिरर इमेज। तो one by two plus root three by two iota है और one by two minus root three by two iota, और तीसरा कॉम्प्लेक्स नंबर है माइनस वन। इन तीन कॉम्प्लेक्स नंबर की कहानी वो लोग क्या बोल रहे हैं कि मैं आपको यहाँ पे बताऊं अपनी जुबानी, तो देखिए z1 हमारे पास जो कॉम्प्लेक्स नंबर था one by two plus root three by two iota लिया हमने, z2 हमने उसका कॉन्जुगेट उठाया है वन बाई टू माइनस का root three by two iota लिया है, और z3 कितना बेटे माइनस वन। मैंने आपको बताया है कि इसका x वाला पार्ट भी पॉजिटिव है, y वाला भी पॉजिटिव है, यानी कि कौन से क्वाड्रेंट में आना चाहिए, फर्स्ट क्वाड्रेंट में आना चाहिए। तो सपोज यहाँ कहीं हमारा क्या है z1। Z2 में देखिए इसका x पॉजिटिव है और y कैसा है नेगेटिव, तो ये कौन से क्वाड्रेंट में आना चाहिए हमारा, फोर्थ क्वाड्रेंट में आना चाहिए z2, ठीक, इनको जोड़ रहे हैं। और तीसरा कहीं ना कहीं बीच में आता है माइनस वन जो कि x एक्सिस में आता है, है ना, यानी कि इमेजिनरी एक्सिस, सॉरी ये जोड़ दिया हमने, क्या लगता है ये एक ट्रायंगल बन गया है, ठीक। अब बताना है कि ये जो ट्रायंगल है, है ना, ये माइनस वन को हमने क्या नाम दिया है z3, ये जो ट्रायंगल है ये इक्विलेटरल ट्रायंगल है कि आइसोसेलेस है कि राइट एंगल है। देखिए इक्विलेटरल होगा तो तीनों साइड आपस में क्या आएंगे इक्वल, आइसोसेलेस होगा तो कोई दो साइड आपस में इक्वल। तो चलिए पहले तो साइड्स निकाल लेते हैं। कैसे निकालेंगे सर, पहले हमें निकालना होगा कितना भैया, Z one minus क्या करें, जेड टू। सर क्यों माइनस कर रहे हैं? अरे मैं डिस्टेंस फॉर्मूला से Z one minus Z two निकालूंगा उसका मॉड्यूलस, तो मॉड्यूलस मतलब क्या होता है, डिस्टेंस। अरे हमने पढ़ा है ना भैया, ये याद होगा कि सर ये कोई कॉम्प्लेक्स नंबर z होता था जिसके कोऑर्डिनेट x कॉमा y, तो यहाँ ओरिजिन से लेके यहाँ तक के डिस्टेंस को क्या मॉड z से नहीं रिप्रेजेंट करते थे? तो ये जो होता था ये डिस्टेंस ही तो होता था, इसको डिस्टेंस बोला जाता था। तो हम पहले z1 माइनस z2 का क्या निकाल रहे हैं, मॉड। सर यहाँ पे माइनस साइन नहीं होता था, होता था। अरे ये क्या होता था सर, ये यदि z है तो z माइनस जीरो, इसके कोऑर्डिनेट कितने होते थे, जीरो कॉमा जीरो होते थे। समझ में आई बात? इसलिए यहाँ पे ऐसा लिखा नहीं जाता, यहाँ पे सिर्फ मॉड z लिखा होता है, जबकि मॉड z माइनस जीरो लिखा हुआ है ओरिजिन, ठीक। और यहाँ पे क्या लिखेंगे, z1 माइनस z2। भैया इस चीज को कैसे लिखा जा सकता है, मॉड z माइनस जीरो, कोई दिक्कत तो नहीं, यानी कि इस पॉइंट से लेके इस पॉइंट तक की दूरी, ठीक। इस पॉइंट का नाम यदि O है, इस पॉइंट का नाम क्या है, O, ये जीरो नहीं है, ये पॉइंट क्या है, O है, तो z माइनस ओ, तो ऐसी z1 minus z2, z2 minus z3 और z3 माइनस z1। मेरे ख्याल से इतनी बात क्लियर है। चलिए तो z1 माइनस z2 का मॉड निकालने से पहले z1 माइनस z2 निकाल लें। इसी तरीके से हमें क्या निकालना है, एक और z2 माइनस z3 निकालना है और एक निकालेंगे हम z3 माइनस z1, ठीक। तो पहले इनका डिफरेंस निकाल लेते हैं। बताइए z1 माइनस z2 कितना हो जाएगा। <coughs> ये लिख रहा हूं मैं one by two plus root three by two iota, minus करना है मुझे z2 को, तो वन बाई टू, ये पॉजिटिव है तो नेगेटिव हो गया, और ये नेगेटिव है तो ये पॉजिटिव हो गया, root three by two iota. क्या लगता है सर, प्लस का वन बाई टू और ये माइनस का वन बाई टू दोनों क्या हो गए, कैंसिल हो चुके हैं। इन दोनों को ऐड करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, two times root three by two iota, जो कि कैंसिल देगा मुझे कितना, रूट थ्री आयोटा। समझदार हैं अपन सब, हम इसको और क्या लिख सकते हैं, zero plus root three iota, ठीक। सर ऐसा क्यों किया, देखिए इसको इसलिए किया कि जब मुझे इसका मॉड निकालना होगा तो मैं क्या लिखूंगा, यहाँ पे मैं लिखूंगा जीरो का स्क्वायर प्लस रूट थ्री का स्क्वायर, जो कि मुझे कितना देगा भैया, जीरो प्लस थ्री, जो कि कितना देगा, रूट थ्री। इतनी बात समझ में आई, उस चीज़ का स्क्वायर ऐसे ही करते थे, मॉड्यूलस निकालते थे। अगली चीज़ मुझे क्या निकालनी है, Z two minus Z three. तो चलिए Z two minus Z three, पहले जेड टू लिख दे रहा हूँ मैं, one by two minus root three by two iota, ठीक। माइनस मुझे क्या करना है, माइनस वन, यही करना है, है ना। माइनस तो ये इसका वाला माइनस है और जेड थ्री हमारा कैसा है, माइनस का वन है। तो ये सॉल्व करूंगा तो ये हो जाएगा कितना, वन बाय टू। अच्छा माइनस और माइनस क्या हो जाएगा, ये प्लस का वन और साथ में क्या चल रहा है, माइनस का root three by two iota. इसको सॉल्व करेंगे तो ये दोनों रियल नंबर्स हैं, तो one by two plus one कितना हो जाएगा, थ्री बाय टू और माइनस का root three by two iota. ये हमारा दूसरा कॉम्प्लेक्स नंबर है। यदि ऐसा तो यहीं पर डिस्टेंस निकाल लें, मॉड्यूलस निकाल लें, तो कितना हो जाएगा भैया, ये हो जाएगा थ्री बाय टू का होल स्क्वायर और प्लस minus root three by two का होल स्क्वायर। सॉल्व करेंगे तो कितना हो जाएगा भैया, ये हो जाएगा थ्री बाई टू का होल स्क्वायर यानी कि नाइन बाई फोर, और ये कितना हो जाएगा थ्री बाई फोर, है ना। एलसीएम सेम है तो नौ और तीन कितना बारह बाई फोर, जो कि कितना दे देगा रूट थ्री, है ना। फोर वन जा फोर और फोर थ्री जा ट्वेल्व, तो रूट थ्री आ गया। Z three minus Z one निकाल लेते हैं बेटे, Z three minus Z one, तो अभी आइसोसेलेस की कैटेगरी में आ गया है वो, है ना, आइसोसेलेस की कैटेगरी में आ गया। दो साइड्स आपस में क्या है equal, Z one Z two वाली जो साइड है एक वो इक्वल है, और जेड टू और जेड थ्री वाली साइड भी क्या आ गई है equal. Z three minus Z one को और चेक कर लेते हैं, जेड थ्री कितना है माइनस वन, फिर ये हो जाएगा माइनस का वन बाई टू और माइनस का root three by two iota. अच्छा ये दोनों अगेन रियल नंबर है तो इसका एलसीएम ले लूंगा तो माइनस टू और माइनस वन कितना हो जाएगा माइनस का थ्री बाई टू और माइनस का root three by two iota, ये हो जाएगा। अब ये निकल गया तो इसका मॉड्यूलस कैसे, उनके कॉफिशिएंट्स का स्क्वायर, एक्स का स्क्वायर कर दें पहले, माइनस थ्री बाई टू का होल स्क्वायर और plus minus root three by two का होल स्क्वायर। क्या लगता है ये भी कितना आएगा सर, ये आ जाएगा नाइन बाई फोर, नेगेटिव हो चाहे पॉजिटिव, पॉजिटिव हो रही है उसे, और ये कितना हो जाएगा थ्री बाय फोर, तो अगेन हमारे पास वही कहानी आ गई ट्वेल्व बाय फोर यानी कि रूट थ्री। तो भाई साहब क्या लगता है तीनों की तीनों साइड्स आपस में क्या आई हैं, इक्वल आई हैं, यानी कि mod Z one minus Z two किसके इक्वल आया है, mod Z two minus Z three is equals to mod Z three minus Z one. तो भैया हम बोलेंगे ये कैसा ट्राइंगल है, इक्विलेटरल ट्राइंगल है, ठीक, इक्विलेटरल ट्राइंगल। तो चलिए हम अपने ऑप्शन पे आ जाएं, तो बताइए कहाँ है, मस्ट बी इक्विलेटरल। तो होप सो इतना समझ में आया होगा ये क्वेश्चन किस तरीके से काम करता है। ऐसे क्वेश्चंस को आपको यदि और इस तरह के क्वेश्चंस मुझसे सीखने हैं तो आप गायत्री एजुकेशन का ऐप डाउनलोड करना ना भूलिए। play store में जाके पूरा नाम टाइप करिएगा Gayatri education classes, आपको ऐप मिलेगा, वहां से जाके आप कोर्स जरूर यहाँ से परचेस करिए, ठीक। अच्छा एक और क्वेश्चन कर लेते हैं, ये रहा आपके सामने एक और क्वेश्चन आज का, determine the value of iota की पावर आयोटा। इस पे बात करते हैं कि ये कैसे सॉल्व होगा। चार ऑप्शन है, e की power pi by two iota है, e की power minus pi by two iota है, तीसरा e की पावर पाई बाय टू और चौथा e की पावर माइनस का पाई बाय टू। इसको कैसे सॉल्व करें, देखो इसको सॉल्व करने के लिए दो मेथड्स हैं। कितनी मेथड्स हैं, दो मेथड हैं। तो एक एक करके बात करते हैं। सर पहली मेथड क्या है, पहली मेथड पे बात करते हैं। फर्स्ट मेथड हो सकता है पसंद आ भी जाए ना भी आए, लेकिन यदि लॉग के बारे में आपने पढ़ा है तो आप इस बात को समझेंगे कि ये जो दिया है मुझे आयोटा की पावर कितना दिया हुआ है, iota, it can be rewrite as, इसे कैसे लिखा जा सकता है, ई की पावर लॉग आयोटा की पावर आयोटा।
सर ये क्या कर रही है? अरे भैया यहाँ पे बेस में जब कुछ नहीं होता है तो ऑटोमेटिक ई आता है और ई और लॉग ई दोनों आपस में हट जाते हैं, सिर्फ आयोटा की पावर आयोटा बचता है। इसको इस तरीके से लिखा जा सकता है। यदि ऐसा है तो यहाँ पे आयोटा को मैं आगे लिख रहा हूँ ई की पावर आयोटा लॉग आई। आप समझ गए होंगे कि सर ये एक फॉर्मूला होता था लॉग एम की पावर एन, तो एन आगे आ जाता था उचक के और ये लॉग एम बचता था, वही किया आयोटा आगे आ गया, इसमें तो दिक्कत नहीं है, ये बड़ा आसान सा है। अब तकलीफ ये हो जाती है कि लॉग आई कैसे निकाला जाए, तो इसके लिए भी लॉग के लिए एक फॉर्मूला होता है क्या कि सर लॉग आयोटा को निकालने का एक बड़ा ही सिंपल सा तरीका होता है। क्या लिखा जाता है, इसको लिखा जाता है लॉग ऑफ मॉड्यूलस आई और प्लस किया जाता है आयोटा और यहाँ पे लिखा जाता है आर्गुमेंट ऑफ आई। ठीक, ये लॉग आई को लिखने का तरीका है। अच्छा, इसको जब देखा जाए कायदे से तो ऐसे लिखा जाता है लॉग आई, और यहाँ पे ये लॉग मॉड आई नहीं लिखा होता है, एक्चुअली में एल एन आई लिखा होता है, आपको यदि सच बताएं। ठीक सर, इसमें इसमें क्या होता है बेटा, इसको जनरल लॉग कहा जाता है, अंतर भी करना सीख लीजिए, इसको जनरल लॉग, और एल एन को नेचुरल लॉग कहा जाता है। ये होता है कौन सा, नेचुरल लॉग, और ये प्लस में क्या चलता है, I, argument of I. Argument तो यानी कि सबको याद होगा। ठीक, अब कैसे निकालेंगे यहाँ पे, तो देखो निकालने का तरीका क्या, मैं यहाँ पे एक और बात कर दूं, iota can be written as zero plus one iota, इस तरीके से लिखा जा सकता है। और सर नो डाउट ये कैसा है, एक कॉम्प्लेक्स नंबर ही तो है, ये भी क्या है, एक कॉम्प्लेक्स नंबर है जिसका रियल पार्ट क्या है, जीरो है। तो यदि मैं आपसे बोलूं कि मॉड जेड बता दीजिए, तो मॉड जेड यदि आप बोलेंगे तो मॉड जेड का मतलब क्या है कि मॉड्यूलस ऑफ आई है ना, मैं यहाँ पे यानी कि मॉड जेड यानी कि मॉड्यूलस ऑफ आई, और मॉड्यूलस ऑफ आई का मतलब क्या है कि सर जीरो का स्क्वायर कर दीजिए और वन का स्क्वायर कर दीजिए, जो कि मुझे कितना दे देगा, स्क्वायर रूट ऑफ वन यानी कि वन। तो भैया मॉड्यूलस ऑफ आई कितना आ गया है, वन, क्योंकि मुझे यहाँ पे वैल्यू रखनी पड़ेगी, समझ में आ गया होगा आपको। ठीक, यानी कि मॉड्यूलस ऑफ आई क्या इतना है, वन। अच्छा आर्गुमेंट ऑफ आई, तो आर्गुमेंट ऑफ आई पे ही बात कर लेते हैं, ये भी मैंने आपको पिछले लेक्चर्स में सिखाया है। ठीक, यदि आयोटा की बात की जाए तो ये जो जीरो प्लस वन आयोटा है ये इंडिकेट करता है जीरो कॉमा वन को, यानी कि एक्स में जीरो और वाई में कितना वन, यानी कि यहाँ कहीं है, यहाँ कहीं पे आयोटा है, यहाँ पे कहीं पे आयोटा है। तो आर्गुमेंट लेने का मतलब एंगल, तो यहाँ से लेके यहाँ तक का जो एंगल होता है कितना होता है, वो क्या, वो पाई बाई टू होता है, वो कितना होता है पाई बाई टू, यानी कि आर्गुमेंट ऑफ आई कितना हो जाएगा pi by two. Argument is nothing but the angle, argument is nothing but the angle, but उसमें क्वाड्रेंट सिस्टम लागू होता है, याद रखिएगा। यहाँ पे पाई बाई टू होता है, यहाँ पे याद होगा पाई माइनस, यहाँ पे माइनस पाई प्लस है ना, और ये ठीक है ना, माइनस थीटा। ये चार क्वाड्रेंट सिस्टम हमने आर्गुमेंट वाले वीडियोस में पढ़ा है, जाके आप देख लीजिएगा, ठीक। तो ऐसे लोगों का निकालने का तरीका, आर्गुमेंट कितना है, पाई बाय टू। तो जब मैं इसमें वैल्यू रखूंगा बताइएगा, तो लॉग आई मुझे कितना मिलेगा, लॉग आई बराबर ये हो जाएगा एल एन वन हो जाएगा, क्योंकि मॉड्यूलस ऑफ आई कितना निकाला हमने, वन निकाला, ठीक। और ये लिखा हुआ है प्लस का आई, और आर्गुमेंट ऑफ आई कितना है बेटे, पाई बाय टू है, कितना है, पाई बाय टू। दुनिया जानती है कि नेचुरल लॉग ऑफ वन हमेशा कितना होता है, जीरो होता है, ठीक। और प्लस का ये कितना हो गया, I times pi by two. तो फाइनल आंसर कितना आ रहा है, I times pi by two, है ना, आई टाइम्स कितना, पाई बाय टू। ये किसकी वैल्यू निकाली है हमने, लॉग आई की वैल्यू निकाली है। अब इसको निकाल के क्या करेंगे, अरे इसको निकाल के यहाँ पे सब्सटीट्यूट करेंगे। देखो तो e की पावर आयोटा और लॉग आई की जगह क्या रखेंगे हम, यहाँ पे रखेंगे कितना, i times pi by two. Iota into iota कितना हो जाएगा, iota square pi by two. और दुनिया जानती है कि sir iota square is nothing but minus one. तो यदि आयोटा स्क्वायर माइनस वन हो गया है तो बताइए क्या हो जाएगा, ई की पावर आयोटा स्क्वायर कितना हो जाएगा, माइनस, और ये कितना हो गया, माइनस का पाई बाय टू। तो आपने आयोटा की पावर आयोटा का आंसर कितना निकाला है, ई की power minus pi by two. बात समझ में आई? तो देखिए कहाँ पे है, ई की power minus pi by two, option number D is the right answer. तो ये बात समझ में आई होगी कि ऐसे हमने लॉग का इस्तेमाल करके कर दिया। एक और तरीका होता है, एक और शॉर्टेस्ट भी होता है, लेकिन उसको मैं बात करूंगा दूसरे लेक्चर में, है ना, इस लेक्चर में उसकी बात नहीं करूंगा। और फिर से बोल रहा हूं, जिन्हें और भी कॉन्सेप्ट सीखने हैं, Gayatri education classes का ऐप डाउनलोड करिए। और अच्छा, हमारे यहाँ पे हमने ये भी शुरू कर दिया है, आपने सब्सक्रिप्शंस का नाम सुना होगा, तो हमारे पास सब्सक्रिप्शंस हैं, आप उन सब्सक्रिप्शन में भी जाके इन वीडियोस को देख सकते हैं, है ना, वो भी पेड वाले हैं नो डाउट, ठीक, पेड वाले वीडियोस हैं जिनमें आपको और भी तरह के ऐसे लेक्चर्स में ऐसे क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे, ठीक। तो आज का यही था हमारे लिए, इतना ही। आ, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you.